नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर Arvind Kejriwal के इस शीश महल घोटाले पे एक बड़ी खबर आई है कि दिल्ली सरकार ने यह स्वयं स्वीकार किया है कि करोड़ों रुपए इस शीश महल में दिल्ली के जनता के खजाने से हमने खर्च कर दिए और किन किन लोगों को किस किस काम के लिए कितना पैसा दिया, ये दिल्ली सरकार ने स्वयं एक RTI के जवाब में ये जानकारी दी है। RTI हमारे पास है, उसे दिखाएंगे, लेकिन पहले यह समझना जरूरी है कि जब शीश महल के बारे में खुलासा हुआ तो आम आदमी पार्टी के तमाम नेता, कुछ तो जेल के अंदर है, ये संजय सिंह, मनीष सिसोदिया, ये लोग सामने आए थे और ये कहते नहीं नहीं नहीं, छत टूटा है, छत की मरम्मत कराई गई है। इनको लगा कि सच को छिपा लेंगे। ये खुद को तो कट्टर ईमानदार बताते हैं, लेकिन इतना घिनौना काम किया और ये कि चोरी और सीनाजोरी भी। वो कहने लग गए, इमोशनल ब्लैकमेल करने लग गए कि घर के अंदर केजरीवाल के माता-पिता थे, कई बार छतें टूटी, उसको बनाने के लिए हमने कुछ खर्च कर दिए तो कौन सा बड़ा पाप कर दिया। लेकिन जैसे जैसे खुलासे होते गए, इसके पाप की जो लिस्ट है वो बड़ी होती गई। मालूम चला कि घर का मरम्मत नहीं, घर को ही गायब कर दिया और अपने लिए एक शीश महल बना लिया, करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। और उस वक्त जब दिल्ली की जनता ऑक्सीजन के लिए त्राहिमाम त्राहिमाम लोग मर रहे थे कोविड में, और केजरीवाल अपने लिए शीश महल बना रहा था, यही खुलासा हुआ। और जब टाइम्स नाउ ने इसके ऊपर डिटेल रिपोर्ट दी, पूरी कहानी बताई, तो ये कहने लग गए कि ये सारी खबरें अफवाह है, कोई इस तरह का पर्दा, लाखों रुपए का पर्दा नहीं लगा, साढ़े चार लाख रुपए का कमोड नहीं खरीदा गया, कहीं संगमरमर बाहर से नहीं लाया गया, तमाम तरह का प्रोपेगेंडा और किसी कैमरे वालों को अंदर जाने की अनुमति नहीं दी। लेकिन जब कागज बोलता है तो फिर ये बहानेबाजी चलती नहीं है। तो एक RTI एक्टिविस्ट, और ये समझिए, ये केजरीवाल तो स्वयं एक RTI एक्टिविस्ट हुआ करता था, तो उसके ही हथियार से केजरीवाल को पूरी तरह से एक्सपोज किया गया है। ये जो RTI है, ये आपकी स्क्रीन पे देखिए, ये अजय वासुदेव बोस, ये अमरावती महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। उन्होंने एक RTI लगाई थी और जानने की कोशिश की थी कि ये जो शीश महल, जो चीफ मिनिस्टर का जो घर है, जिसे हम लोग शीश महल के नाम से जानते हैं, उसमें क्या खर्च हुआ था। दो तरह की जानकारी मांगी गई। पहली जानकारी के जवाब में क्या आया, उपरोक्त विषय पर आपका आवेदन जो पीआईओ RTI ऑनलाइन दिल्ली के कार्यालय को संबोधित है, उसके संबंध में आपके द्वारा मांगी गई सूचना निम्न प्रकार है। पहली सूचना क्या मांगी गई? Amount spent on civil, plumbing, electrical, sewage, carpentry works at the official residence of Chief Minister of Delhi Arvind Kejriwal from date 31st March 2015 to 17th December 2022. 2000 जब से वो आया है तब से कितने खर्च हुए? तो उसके जवाब में दिल्ली सरकार ने क्या कहा? कहा total expenditure incurred during the period from 2015 to 2022 is rupees 29 crore 56 lakhs 35,074 rupees for civil work only. 29 crore रुपए सिर्फ सिविल वर्क के लिए। इसमें डाइनिंग टेबल नहीं है, इसमें पर्दा नहीं है, इसमें और भी कई सारी चीजें नहीं है, सिर्फ सिविल वर्क है। 29 करोड़ रुपए के लिए खर्च इन्होंने किया, ये तो मान लिया गया। सवाल यह है कि किसके कहने पे, किसके आदेश पे, और क्या इस तरह के सिविल वर्क के लिए कोई टेंडरिंग की गई थी? आपने हर टेंडर को जो है धीरे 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 करके आपने निकाला कि ताकि तमाम कानूनी कार्रवाई से आप बच जाएं। सीबीआई इसकी जांच कर रही है। ऑलरेडी दिल्ली सरकार में जो मुख्य सचिव हैं, चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार, उसकी रिपोर्ट सीबीआई के पास है। और अब इस RTI के जरिए आपका कबूलनामा है। 29 करोड़ रुपए में कौन से घर की मरम्मत होती है भाई? आपने तो कहा था कि घर टूट गया है, फूट गया है, और इसलिए उसकी मरम्मत के लिए हमें कुछ पैसे, कुछ काम करवाने पड़े हैं। लेकिन अब दूध का दूध पानी का पानी हो गया है। एक और सवाल पूछा गया, इस RTI का दूसरा हिस्सा देखिए। Please provide names of the contractor hired for above mentioned works and amount paid to the contractor from 31st March 2015 to 17th December 2022। दूसरा सवाल पूछा गया कि भाई इतना रुपया तो खर्च कर दिए, लेकिन किसको दिए, कौन था कॉन्ट्रैक्टर? तो कॉन्ट्रैक्टर के नाम भी आ गए, जवाब तो देना पड़ेगा। तो पहला नाम जो है इसमें मुंतजीर अहमद, वाह, कितने रुपए दिए गए इसे? तो इक्कीस लाख नवासी हजार छह सौ छियासठ रुपए। ये मुंतजीर अहमद साहब, उनको ये पैसा दिया गया। और नाम से तो लग रहा है कि ये एम ए बिल्डर्स, ये वही मुंतजीर अहमद का शॉर्ट फॉर्म है, लेकिन पता नहीं कुछ भी हो सकता है। तो मेसर्स एम ए बिल्डर्स, उनको भी दिया गया आठ लाख छिहत्तर हजार छह सौ छब्बीस रुपए। ये दो कॉन्ट्रैक्टर को इतने रुपए दिए गए। अब आगे चलते हैं, मोहम्मद अरशद, इनको भी दिया गया सत्रह लाख इक्कीस हजार छह सौ उनचास रुपए। और चौथा मिसेस ए के बिल्डर्स, पता नहीं ये कौन है, उनको आपने दिया उनतीस करोड़ आठ लाख सैतालीस हजार एक सौ तैतालीस रुपए। दूध का दूध पानी का पानी हो गया। अब जरा याद कीजिए, ये कितने अपने आप को कट्टर ईमानदार कहने वाली पार्टी, जब टाइम्स नाउ ने यह खुलासा किया था शराब ये शीश महल घोटाले को लेकर, तो कैसे कैसे बचकानी बातें ये लोग कर रहे थे। ये संजय सिंह सबसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आया था कि टाइम्स नाउ के ऊपर कार्रवाई करेंगे, ये गलत खबरें छप रही है, चीफ मिनिस्टर के घर में टूट फूट रहा था, एक वीडियो भी जारी कर दिया कि छतें कैसे टूट रही थी, हमने सिर्फ मरम्मत कराया है। भाई झूठ क्यों बोल रहे थे उस वक्त? ऐसे तो कहते हो कि भाई हम तो बस सत्य हरिश्चंद्र के जो रिश्तेदार लगते हैं, कट्टर ईमानदार है, कभी झूठ नहीं बोलते। तो जब चोरी पकड़ी गई तो शुरू में आपने इस सच्चाई को छिपाने के लिए आपने तमाम कोशिशें की, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस, और टाइम्स नाउ के रिपोर्टर्स, टाइम्स नाउ के की पूरी टीम वो अकेली पड़ गई, बाकी कोई मीडिया ने साथ नहीं दिया। बाद में मजबूरन जब खबरें बिल्कुल प्रबल हो गई, ये दिन के उजाले की तरह साफ हो गया, तब बाकी चैनलों ने भी दिखाना शुरू किया।
अब ये तो कबूलनामा है, बंगला नहीं लूंगा, गाड़ी नहीं लूंगा, सिक्योरिटी नहीं लूंगा। भाई कितने झूठ बोलोगे? पब्लिक को आपने पागल समझ रखा है, मूर्ख समझ रखा है कि जिस चीज के आधार पर तुम राजनीति करने के लिए लोगों को बरगलाते रहे, सत्ता मिलने के बाद वही पाप वही कुकर्म तुमने शुरू कर दिया। 29 करोड़ रुपए में कौन से घर को रेनोवेट किया जाता है, इसका जवाब कौन देगा? दिल्ली का बच्चा बच्चा जान रहा है कि Arvind Kejriwal झूठ बोलने में उस्ताद हो चुका है। यह हमेशा सोचता कुछ है, कहता कुछ है, करता कुछ है। और अब जब कागज सामने आ गया है तो क्यों नहीं ये लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं? Arvind Kejriwal को पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए कि हां हमने किया। लेकिन सबसे बड़ी चीज इस व्यक्ति के संवेदनहीनता को देखिए। यह सारा काम उस वक्त हो रहा था जब दिल्ली के लोग मर रहे थे। ये सुख चैन से वियतनाम का मार्बल कैसे लगेगा, रिमोट से चलने वाला पर्दा कैसे लगेगा, सेंट्रलाइज्ड एयर कंडीशन कैसा होगा, डाइनिंग टेबल पे खाना को फर्स्ट फ्लोर से नीचे लाने के लिए, ऊपर ले जाने के लिए लिफ्ट कैसे लगाई जाएगी, इसमें यह व्यस्त था। बस 11 बजे कैमरे के सामने आता था कि कोविड के लिए हम बहुत काम कर रहे हैं, और वीडियो ये बेशर्म मीडिया वाले लाइव की तरह चला देते थे। तो ये पाप का घड़ा भर चुका है। लेकिन अब बारी सीबीआई की है कि जब ये सारी जानकारी सामने आ रही है, आ चुकी है, कबूलनामा है, तो फिर देर किस बात की है? आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।